अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं किचन में आई हूँ लंच बनाने के लिए और बहुत सोचने पे मुझे एक रेसिपी याद आई है भरवा bhindi की। आप लोगों ने भरवा करेले सुने होंगे, भरवा टींडे भी सुने होंगे और भरवा चिलीज़ भी सुनी होंगी, बट I am sure कि आप लोगों ने भरी हुई bhindi नहीं सुनी होगी। तो ये मेरी मदर की रेसिपी है और ये आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और इसके लिए मेरे पास एक किलो bhindi है जिसको मैंने धो के इस तरह से कर लिया है और उसके बाद मैं इसे काट रही हूँ और मैं किस तरह काट रही हूँ ये भी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। मैं इसको आगे और पीछे से काटने के बाद इसके सिर्फ मिड तक कट दे रही हूँ, पीछे तक कट नहीं दे रही कि ये bhindi पूरी खुले नहीं। इस तरह से जब हम इसके अंदर मसाला अपनी फ़िंगर के साथ या स्पून के साथ या नाइफ़ के साथ किसी भी चीज़ के साथ आप लगाओगे तो जो मसाले के बाद ये bhindi खुद ब खुद बंद हो जाएगी और पूरी ओपन नहीं होगी। अगर आप इसे पूरा काट देंगे तो फिर ये आ, मतलब आ, कैसे मसाला चिपका रहेगा इसके ऊपर, तो इसलिए इसको आपने सिर्फ दरमियान से थोड़ा नीचे तक कट देना है और बाकी का पार्ट छोड़ देना है। तो इस तरह जब आप मसाला लगाएंगे तो ये खुद ब खुद बंद हो जाएगी। तो मैं अपनी सारी bhindi इसी तरह से काट लूँगी। ये bhindi नॉर्मल bhindi से पकने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेती है और इसके इंग्रेडिएंट्स भी थोड़े से ज़्यादा हैं। तो उसके बाद मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स भी शो करती हूँ क्योंकि इसको भरने में भी जो लगेगा मसाला वो भी मैं आप लोगों को बताऊँगी। तो सबसे पहले जो मेन इंग्रेडिएंट्स है जिससे इसको भरा जाएगा वो है अनारदाना। मैंने इस अनारदाने को गर्म पानी में डाल के एक घंटे के लिए छोड़ दिया था। मुझे रात को पता नहीं था, वरना मैं इसे रात को ठंडे पानी में भिगो देती। मुझे सुबह अचानक से ख्याल आया, इसलिए मैंने इसे गर्म पानी में भिगोया, जिससे ये फूल गया और इसका कलर भी देखें पिंक हो गया। पहले ये डार्क कलर में था। अगर आपके पास पाउडर है अनारदाने का तो वेल एंड गुड, मेरे पास था जो कि ख़त्म हुआ हुआ, इसलिए मैंने इसको यूज़ किया है। उसके साथ जो सूखे मसाले हैं उसमें ज़ीरा, सूखा धनिया, हल्दी, नमक ये और दड़ा मिर्च, और उसके बाद है जिंजर गार्लिक और एक ग्रीन चिली और दो प्याज और साथ में bhindi. उसके साथ ही मेरे पास चार टमाटर थे जो कि फ़्रोज़न थे और उनको मैंने इस तरह से पानी में डाला है कि वो सॉफ्ट हो जाएं। और सबसे पहले मैं अपने प्याज को काट लूँगी क्योंकि इसको मैं पहले ऐड करूँगी फ्राई होने के लिए। उसके बाद मैंने जो अपना अनारदाना सॉफ्ट किया था उसको मैं ग्राइंडर में डाल के अच्छे से ग्राइंड करूँगी। इसको बहुत अच्छे से ग्राइंड करना है तभी ये भरा जाएगा। और ये इस तरह के पेस्ट में आ गया है। आप देखें कि ये मेरे हाथ को इसके सीड्स लग रहे हैं। आप लोगों को ये वाइट वाइट जो नज़र आ रहा है ये इसके सीड्स हैं जो कि बिल्कुल बारीक हो गए हैं। और इसके अंदर अब मैं अपने ड्राई स्पाइसेस ऐड करूँगी, सूखा धनिया, ज़ीरा, नमक, हल्दी और दड़ा मिर्च। इसको ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से घुमा के इस मसाले को इस अनारदाने के पेस्ट के साथ बिल्कुल मिक्स कर देंगे।
और पैन मैंने अपना ऊपर रख दिया है, चूल्हा मैंने ऑन कर दिया है और इसके साथ ही मैं इसमें ऑलिव ऑयल ऐड करूँगी। जैसे ये थोड़ा सा गर्म होगा हम इसमें अपना जिंजर गार्लिक जो था वो मैंने क्रश कर लिया था वो ऐड कर दूँगी और इसको फ्राई करेंगे। जिंजर गार्लिक को अच्छे से फ्राई करेंगे ताकि bhindi में से स्मेल ना आए। नॉर्मली bhindi में जो है जिंजर गार्लिक की स्मेल अच्छी नहीं लगती। तो ये जैसे ही ब्राउन हुआ है मैंने इसमें अपने जो फोर टमाटोज़ थे वो कट करके ऐड कर दिए हैं और इन टमाटोज़ के साथ ही मैं इसमें सॉल्ट डाल दूँगी ताकि टमाटर अच्छे से गल जाएँ। और ये टमाटर अपने ही पानी में गल जाएंगे क्योंकि नमक डालने के बाद ये पानी छोड़ेंगे और ये हम इस पानी को ड्राई करेंगे और इसके साथ ही टमाटर जो हैं वो गल जाएंगे बिल्कुल। पाँच मिनट के बाद मैंने देखा है टमाटर ने रंग चेंज कर लिया है अपना, तो मैंने इसके साथ अनियन शामिल कर दिए हैं जो मैंने कट किए थे। और अनियन के साथ ही अब मैं इसमें थोड़ी देर अनियन को रखूँगी, फ्राई करूँगी इस टमाटर और ऑयल के साथ और फिर मैं इसमें ड्राई स्पाइसेस ऐड करूँगी। तो ड्राई स्पाइसेस में मैं इसमें अपनी हाफ़ टी स्पून हल्दी शामिल कर रही हूँ, हाफ़ टी स्पून ही मैं ज़ीरा ऐड करूँगी और वन टीस्पून जो है मैं भर के सूखा धनिया ऐड करूँगी, क्योंकि हम लोगों ने bhindi के अंदर भी इस मसाले को, ड्राई मसाले को अनारदाने के साथ भरना है, तो इसलिए हम इधर कम क्वांटिटी में डालेंगे। नमक हम पहले ऐड कर चुके हैं और ग्रीन चिली मैंने जो है वो काट के रखी हुई है, वो मैं कट करके डालूँगी bhindi में। और इसके साथ दड़ा मिर्च मैं उस bhindi के भरवा मसाले में डाल रही हूँ, इसलिए मैं इधर शामिल नहीं करूँगी। अगर आप लोग चाहें तो रेड चिली ऐड कर सकते हैं, मैं वैसे भी अपने खाने में रेड चिली नहीं डालती और अगर मैं डालूँगी तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हो जाएगी, तो हमारे लिए सिर्फ एक ग्रीन चिली और थोड़ी सी दूसरी मिर्च ही काफ़ी है। और अब हम इसको थोड़ी देर पकने देंगे मीडियम आंच पे, ताकि जो अनियन है वो मसाले में अच्छी तरह भुन जाए, और इसको ढक देंगे। और ये जो मसाला था इसमें मैंने वन टेबल स्पून से थोड़ा सा कम ऑयल शामिल किया है। ये ऑप्शनल है, अगर आप करना चाहें तो ठीक है, वरना वैसे भी भर सकते हैं। इसको मिक्स कर लिया और अब देखें ये मैं फिंगर से इसके अंदर, bhindi के अंदर जिस तरह मैंने कट दिए थे ये थोड़ी थोड़ी खुल रही थी, उसके अंदर मैं ये मसाला लगा रही हूँ फिंगर के साथ। आप नाइफ़ वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, मुझे ज़रा जल्दी है, हाथ से थोड़ा जल्दी काम हो जाता है और मैंने अपने हाथ अच्छे से धोए हुए हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरह से मैंने अपनी सारी bhindi को भर लिया है। ये देखें आप, ये थोड़ी सी खुली हुई है और इसमें मसाला आप लोगों को इधर से नज़र आ रहा होगा। और अब हम अपने अनियन चेक करेंगे और अनियन हमारे जो हैं वो फ्राई हो चुके हैं मसाले के साथ। और अब हम इसमें ये जो मैंने ग्रीन चिली एक काटी थी ये मैं ऐड कर रही हूँ। अब इसमें मैं थोड़ा सा योगर्ट ऐड कर रही हूँ, थ्री टेबल स्पून के बराबर। इससे bhindi का जो टेस्ट है मसाले वाली bhindi का, भरी हुई bhindi का, बहुत अच्छा आएगा।
और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे यहाँ तक कि जो दही है वो अपना कलर चेंज कर ले। ये देखें जी, दही का जो कलर है वो चेंज हो गया है और अब हम इसमें फ़ौरन अपनी bhindi ऐड कर देंगे। और इसको अब ज़्यादा हिलाना नहीं है, चूल्हे को बिल्कुल मीडियम से स्लो आंच पे रखना है और इसको ढक देंगे और ये अपने ही जो दही और जो स्टीम छोड़ेगी उसी में पक जाएगी। तीन मिनट बाद मैंने इसे देखा है और ये स्टिल कच्ची है अभी, इसने थोड़ा सा कलर अपना चेंज किया और मैंने इसे दोबारा ढक दिया है। ये हमें हमारे जो ऊपर वाले अपार्टमेंट वाले हैं उन्होंने कहीं पे छोटा सा गार्डन लिया हुआ है। यहाँ पे जो स्विस में हैं विलाज नहीं है लोगों के पास, बड़े बड़े घर नहीं हैं, अपार्टमेंट ही बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, तो लोगों ने बाहर छोटी छोटी जगह ली हुई है तो गार्डन बनाया हुआ है। तो उन्होंने वहाँ पे मिंट लगाया हुआ था, तो उन्होंने हमें काफ़ी सारा मिंट दिया है। तो मैं इसको देख रही थी, मुझे अब इसको साफ़ करना है बिकॉज़ ये ख़राब होने लग गया है, काफ़ी दिनों से फ्रिज में पड़ा था। और मैं ये आप लोगों को दिखा रही हूँ कि ये हमारे जो पाकिस्तानी इंडियन पुदीना है उससे थोड़ा सा डिफरेंस है इसके पत्ते ना, लेकिन चटनी बनाने में सेम ही टेस्ट आता है। लेकिन इसके पापा कह रहे थे जब टी में डालो तो टेस्ट डिफरेंस है। तो इसके पत्ते, हमारे जो पत्ते होते हैं वो ज़्यादा कांटेदार से और बड़े होते हैं। तो bhindi मैंने अपनी दोबारा देखी है और ये तकरीबन रेडी है। इसको मैं अब दम पे कर दूँगी क्योंकि मेरे बच्चे भी आने वाले हैं लंच के लिए और मैंने चटनी भी बनानी है, रोटी भी अभी बनानी है। तो इसको बस मैं दो मिनट या तीन मिनट और दूँगी। तो bhindi को उतार के मैंने दूसरे चूल्हे पे कर दिया, ये हमारी रेडी हो गई है। और इसमें मैं गरम मसाला ऐड कर रही हूँ और थोड़ा सा इसमें मैंने डाला था ग्रीन जो धनिया होता है, हरा धनिया। और मैंने अपनी चटनी भी बना ली है और मैंने टेबल पे रख दी है। हाला और अबरीश आ चुकी हैं स्कूल से खाना खाने के लिए। ये देखिए हम bhindi, भरी हुई bhindi, और हाला ट्राई करने वाली है। पूछिए मामा ये कौन सी bhindi है, मैंने कहा ये खट्टी खट्टी सी bhindi है, ये भरी हुई bhindi है। तो वो कह रही है कि हाँ खुशबू तो अच्छी आ रही है। और उसके साथ मैंने उसे रोटी पे जो है बटर लगा दिया है। मेरी खाला पाकिस्तानी खाना बहुत खुश होके खाती है। ये देखिए, और इसके साथ मैंने ये दे दिया था चटनी पुदीने की। आप इसके साथ सैलड वगैरह भी बना सकते हो, मैं अभी बनाऊंगी थोड़ी देर तक, मेरे पास अभी टाइम नहीं था, अभी इसके पापा नहीं आए, जब वो खाना खाने के लिए आएंगे तो मैं सैलड भी बनाऊंगी। और उसके साथ मैंने पास्ता बॉईल किया था जो मैंने केचप के साथ रख दिया। इस तरह मैं कोई ना कोई साइड डिश भी कर देती हूँ, बच्चे ये वाला खाना हेल्दी भी खा लेते हैं और वो भी खा लेते हैं। तो ये थी जी भरवा bhindi और अनारदाने वाली। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये भी बहुत अच्छी बनती है, बड़ी रिच रिच सा टेस्ट आता है इसका। और अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगे, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड से शेयर कीजिएगा। और मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।